जैहें students, class 11th, exercise 9.2 Question number 5 In an AP, if P-th term is 1 upon Q and Q-th term is 1 upon P prove that the sum of first P-Q terms is 1 upon 2 P-Q plus 1 where P is not equal to Q केसी समांतर शेणी का P वां पद 1 upon Q तथा Q वां पद 1 upon P हो तो सिद्ध कीजिए कि प्रथम P-Q पदों का यूग 1 upon 2 P-Q plus 1 होगा जहां P-Q के बराबर नहीं है तो यह data मैंने बेटा लिखके रख लिया है AP कितना है? 1 upon Q AP क्या होगा? A plus P-1D is equal to 1 upon Q थोड़ी सी जो थियोरी है वो लिख लेनी चाहिए कि let the first term of this AP be A and the common difference be D माना श्रेणी का प्रथम पद A तथा सर्वांतर D है यह लिख लेना बिटा तो A और D कहां स्याह होना चीए ना? यह लिख लेना second क्या है? Q-1 term तो Q-1, N की जगे Q यह N की जगे P और यह कितना दिया है? यह आपको 1 upon P दिया हुआ है ठीक है? यह आपको prove करना है उन्हों equations को solve करेंगे जैसे कि हम 10th class में करते थे elimination method लगाते हैं यह minus हो जाएगा यह plus की जगे minus और यह भी minus यह cancel हो गया यह D common लिया समझो अब यहाँ पर क्या आएगा? bracket में P-1 minus Q-1 आपको practice हो जाएगी न तो आप direct भी करने लग जाओगे अब यहाल फिल हल तो ऐसे लिख लिया P-1 minus यह minus है ना यह वाला minus Q-1 और सामने क्या है? 1 upon Q minus 1 upon P आपको P-Q terms का सम निकालना है यह ना यानि कि आपको एक तो A मालूम होना चाहिए और एक D मालूम होना चाहिए हम उसके लिए कवायत कर रहे हैं तो open किया bracket को क्या मिल जाएगा? P-1 minus Q plus 1 यही मिलेगा ना यहाँ पर आप LCM लेलोगे P-Q यहाँ आजाएगा P-Q यह आपने cancel कर दिया है ना तो P-Q D is equal to P-Q upon P-Q वैसे तो यहाँ से cancel हो रहा है अगर आपको नहीं करना है तो ऐसे कर लो P upon Q P-Q यह तो है यह जो P upon Q है यह कहां आएगा? यह नीचे denominator में आएगा इसको हमने cancel कर दिया तो फिर D कितना आगया बिटा? D आगया 1 upon P-Q गट इट? D आगया अब इस D की value आप किसी भी equation में रख दीजे इसमें या इसमें चलो मैंने इसमें रखा A plus P-1 और D के place पर मैं लिखने वाली हूँ 1 upon P-Q तो A plus P-1 into 1 upon P-Q is equal to 1 upon Q ठीक है? तो A plus यह हो जाएगा P upon P-Q minus 1 upon P-Q यह जो 1 upon P-Q है ना इसको इन दोनों से multiply कर दिया तो यह आप देखो P से P हो रहा है cancel है ना? A is equal to 1 upon Q यह जो 1 है ना? 1 upon Q plus का यह इधर चला जाएगा क्या हो जाएगा? minus 1 आओ यहाँ से 1 upon Q बचा ना मैटा? minus हो गया और यह minus भी इधर जाकी यह हो गया plus यह cancel तो लीजे A भी 1 upon P-Q आया था और sorry D 1 upon P-Q आया था और अब A भी 1 upon P-Q आ गया ठीक है? तो अब हमको क्या चाहिए? हमको P-Q टर्म्स का सम चाहिए S-P-Q ओके ना? P-Q टर्म्स का सम तो फॉर्म्ला लगाते है N upon 2 तो N क्या है हमारा P-Q तो P-Q upon 2 फिर होता है 2A तो A कितना है? 1 upon P-Q फिर होता है प्लस N minus 1 N हमारा P-Q है तो यह हो गया P-Q minus 1 N minus 1 D D भी हमारा 1 upon P-Q है ठीक? तो अब यह हो गया P-Q upon 2 यहां से आ गया 2 upon P-Q प्लस ब्रैकेट ओपन किया P-Q upon कर दू क्या एक स्टेप बढ़ा दू P-Q upon P-Q minus 1 upon P-Q मैंने एक स्टेप बढ़ा दिया ठीक है? P-Q से P-Q cancel होके कितना आ गया? यह आपका हो गया P-Q upon 2 एंड इन ब्रैकेट 2 upon P-Q प्लस 1 minus 1 upon P-Q ठीक है? कंटीनू किया वहां से तो P-Q upon 2 यहां पर हम LCM ले ले बसे तो 2 upon P-Q minus 1 upon P-Q से 1 upon P-Q बज़ता है बट ठीक है? LCM ले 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 है 2 प्लस यहां पर क्या आएगा बेटा? P-Q minus 1 यही आएगा ना? तो अभी क्या हो गया? P-Q upon 2 और यह आपका numerator हो गया P-Q plus 1 upon P-Q P-Q से P-Q cancel 1 upon 2 P-Q plus 1 ठीक है? यहां पर मैंने ध्यान दिया भी यह मैंने AP-Q बोल दिया AP-Q नहीं SP-Q ठीक? Sum of P-Q terms यह पूर्षा है Sum of P-Q terms तो हो गया यह आपका question question number 5 complete होता है Come to the question number 6 Here it is If the sum of a certain number of terms of the AP 25, 22, 19 and so on up to 116 find the last term Okay मतलब कुल मिला कर पहले आपको N बताना है और फिर A-N N and A-N दो चीज़े आपको बतानी है इसको हिंदी में भी पढ़ दू यदि किसी समांतर शेणी 25, 22, 19 कम हो रही है न इसका D negative है इसका मतलब कुछ पदों का योगफल 116 है तो अंतिम पद ग्याद कीजिए यानि आपको SN 116 दिया है और A-N आपको बताना है ठीक? यह question है SN given है A-N आपको यह व्याद टेल तो A क्या है बच्चों? फर्स्ट रम क्या है? 25 है न और D क्या है? 22 minus 25 that is minus 3 यह है आपका D अब SN तो SN का फर्मला लगा दो पहले तो या पहले ऐसे लिखते हैं थोड़ा change करते हैं SN is equal to 116 यहाँ पर फर्मला लगा देते हैं N upon 2 2 A plus N minus 1 D is equal to 116 Now N upon 2 2 into A कितना? 25 plus N minus 1 D कितना? minus 3 is equal to 116 N upon 2 50 minus 3 N plus 3 got it? खुल दिया ना इसको तो 2 यहाँ लेकर आ गए तो यह हो गया 232 और आपको यहाँ क्या मिलने जा रहा है? मिलने जा रहा है 53 minus 3 N तो हो गया minus 3 N square plus 53 N minus 232 is equal to 0 got it? अब आप पूरी equation को minus से multiply करतो तो क्या आ जाएगा? N square sorry 3 N square minus 53 N plus 232 is equal to 0 अब 3 इंटू 232 किया आपने तो या 232 के factors करते हैं कितने आएंगे? 116 आएगा पहले तो 116 का half करेंगे तो 58 आएगा है ना? और 2 इंटू यह आजाएगा आपका 29 ठीक है? तो 3 तूज़ा 6 6 तूज़ा 12 12 प्लस 29 यह आपको 53 तो दे रही रहा और तो मुझे लगता ने कि कोई भी इसका combination बनेगा 29, 33, 39 27, 36, 7, 8 तो यह काफी बेकार सा जा रहे है इससे हम क्या करते है? बेटा फॉर्मला लगा से थे हैं, ठीक है? N is equal to minus B plus minus under root B स्कूरास पूरा से हो तो minus B की जगे हो जाएगा minus of minus 53 plus minus under root minus 53 का square minus 4 into 3 into 232 upon 2A तो आगया 6 हाँ, यह हो गया आपका यह हो गया आपका N is equal to 53 plus minus under root 53 का square बेटा होता है 2809 minus आप multiply करोगे 232 को 12 से ठीक है? 12, 24, 36 और 2, 38 12, 24 और 3, 37 2784 ठीक है? upon 6 53 plus minus 15 आएगा यहापे ठीक है? 15, नई 25, sorry 25 upon 6 तो अब यह कितना हो गया? 53 plus minus 5 upon 6 एक बार आप लोगे plus sign तो आपका आएगा 53 plus 5 upon 6 दूसरी बार आप लोगे minus sign तो 53 minus 5 upon 6 तो एक तो हो गया 58 upon 6 और यह आपका हो गया 48 upon 6 तो 6, 8 जा 48 तो 58 upon 6 ते को कितनी सक्टने टर्म्स है? किसी सीरीज में कितने टर्म्स है? तो ऐसे तो होते नहीं है ना टर्म्स टूटे हुए टर्म्स कितने है फिर? 8 टर्म्स है ना इसका मतलब तो n is equal to आपका आचुका है 8 ठीक है? अब आपको क्या बताना है? आपका question यह है कि अंतिम्पद यानि कि आपको एक तरह से a8 बताना है a8 क्या होगा? a plus 7 d होगा a कितना? a आपका 25 25 प्लस 7 इंटू d is minus 3 तो 25 minus 21 and your answer is 4 ठीक तो ऐसे बिच्चों जाब कभी मुश्किल देने लग जाएं factors तो formula is best formula लगा दो हला कि मुझसे गलती हुई छोटी सी बटीक है हो जाती है तो इस तरह से हो गया तो मैं इस वीडियो में सिर्फ दो ही आगे की questions हम लेंगे में आपने नेक्स वीडियो में till then जए हिंद